इसी तरह से कुछ लोगों के मन में ये सवाल जैसे एक आता है जैसे अद्वैत के बारे में सवाल आता है अद्वैत क्या होता है अद्वैत सवाल क्या होता है अद्वैत दो तरह के मत हैं एक मत है ड्यूयलिटी वाला मत द्वैत वाला मत और एक है अद्वैत वाला मत द्वैत और अद्वैत क्या होता है द्वैत यानि कि जहां पर आत्मा और परमात्मा भिन गिने जाते हैं द्वैत यानि वो लोग जो आत्मा और परमात्मा को अलग-अलग गिनते हैं अलग-अलग मानते हैं ऐसे एक मान्यता है तो वो लोग यह कहते हैं जैसे जैसे आपको मैं उधार करते हैं, Freedomist को FollowLow करते हैं, वो क्या कहते हैं, कि मैं अलग अलग, हमें उससे मिलना है। तो जो भकती मारकष मेंरे यद्शाव करते हैं जैसे इस तो हुषारे के लिए और ऐसे ही बाकिज्च मंने अलग और प्रमात्मा अलग अलग, लेकिन जो तो इसके beyond philosophy है, इसके जो बार की philosophy है, वो है अद्वायतमत. अब अद्वायतमत में, अद्वायतमत का मतलब यह हो गया, कि जो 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 non-duality है, मतलब द्वायत बचा ही नहीं, हम और परमात्मा मिलकर एक हो गए अब मैं अलग नहीं, वो अलग नहीं, ना मैं उससे दूर था ना वो मुझसे दूर ता आना था नजर दो hacker का खुजूर था यह सोचकी बात है अदवैट अब हमारे जितने भी सदग्रंद हैं हमारे जितने भी जो रिशियों की स्टेटमेंटस हैं वो अदवैट की तरफ इशारा करती है तत्वमसी अहम ब्रम्मास्मी मैं ही ब्रम्म हूँ तत्वमसी वो तुम ही हो इसका अर्थ क्या है इसका अर्थ है कि भेद नहीं है तत्वमसी श्वेत के तू सीधा-सीधा कहा कि तुम ही वो हो वो मतलब सुप्रीम वही सुप्रीम तुम्हारे भीतर उतना ही मात्रा में मौज कि आप अलग परमात्मा अलग और मैं अलग मुझे उससे मिलना है मैं उसके जैसा कभी नहीं हो सकता यह फिलोसफी है अधिकतर धर्मों की फिलोसफी यही रहती है कि हम परमात्मा की जैसे कभी नहीं हो सकते हैं जैसे सारा मुसलिम धर्म भी यही मानता है इवन इसाई भी यह यही मानते हैं अन्या बहुत से धर्म इवन जो भक्ति मारगी है और सब यही मानते हैं कि में उसके जैसे हम कभी होई नहीं सकते लेकिन जो हमारा सनातन धर्म के अंदर एक पार्ट जो है मुख्य दोर पे वह अद्वैद की व्याख्या पर जाता है वह वह परमात्मा उसकी उ सो हम से रिप्रेजेंट किया जाता है उसे वो वो मैं हूं ऐसे कहा जाता है आप जब कहते हो आंतोर पर लोग कह देते हैं सो हम मतलब क्या हूं सो वाट इसका मतलब क्या है इसका मतलब वो मैं हूं अद्वैद नोन डॉयलिटी मैं और वो अलग नहीं मैं बूंड हूं वो स ज्यादा है सागर विराठ है गूंद चोटी है लेकिन वास्तविक अगर डिफरेंस के बात की जाए तो दोनों के अंदर जो उसमें क्वालिटी का कोई फरक नहीं है हां क्वांटिटी का फरक है तो परमात्मा विराठ है एक महा सागर है और हमें एक बूंद है लेकिन दोनों में वास्तवी गुन सेम है यह जो व्याख्या है यह अद्वैत की और द्वैत की क्या है द्वैत की है कि वह अलग है वह महान है सर्वोत्तम है राजा है एक तरीके से गिंग है सबका और हम सधारन उनके जीव हैं उसके सेवक हैं वह स्वामी है हम वह सेवक हैं एक भक्त की भा परमात्मा रूप अगर परमात्मा एक शहद की तरह से है यह मैंने व्यक्या जो है इसकोन वालों से सुनी है परमात्मा अगर शहद की तरह से है तो जो ग्यानी है जो अद्वैत वाती है वो कहते है मैं शहद ही हो जाओं कि मैं भी शहद हूँ परमात्मा शहद है तो मैं भी कि मैं कौने पर बैठकर शेहद का आनन्द लेना चाहता हूं यह आपकी अपना सोच हो सकती है तो मुक्ति की सी दिदो तरह के अर्थ हो जाएंगे इसी बेस पर बनेगी मुक्ति जिस पर आपकी थियोरी है विलॉसफ ही है वैसी ही आप पर मात्मा में जब मर जोंगे तो वैस इस बात पर समझे लिए द्वैत और अद्वैत क्या है और अद्वैत क्या है पर मात्मा को अलग समझते जाना यह द्वैत है और जैसे अद्वैत का मतलब जब हम उससे अलग रही ही नहीं हम लीन हो गए उसके अद्वैत में लीन हो गए प्रेम में लीन हो गए मेरा अलग स कबीर साब अदुयत हुआए अब अडवयत वा दुयत रहना है जो है यह वह यह वाली फिलोसिफी है कि हम अलग और वह अलग हमें उससे दिना है और भक्त की जितनी भी भाष़़िये न यह मिलने इसे भाष़े मैं अलग गीता है ये अद्वैतवादी हैकि तुम अलंग निरंजन इशुर हो तुम सूरज हो दिन रात नहीं ये जो व्यक्राइद गीता के तुम ही परमादमा हो कि दोनों अलग लग में कभी-कभी conflict भी हो जाता है इसमें लेकिन बिल्कुल भी कोई conflict वास्तव में नहीं है दोनों वास्तवी रूप में एक ही है सिर्फ आपकी सोच है कि आप किस रूप में आनन्द लेना चाहते हो परमात्मागरा इस रूप में जोड़ना चाहते हूं रह है तो यह कि यह एक पार्ट समझ में आ रहा है तो यह है इसका एक एक हिस्सा जिस पर हम बात करें